नमस्कार दोस्तों, welcome to study point, मैं सौरभ शुक्ला। दोस्तों देखिए, लखनऊ विश्वविद्यालय में जो बीएड प्रथम वर्ष की प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाएं होने वाली है 24 जुलाई से, उसका जो आपका पहला पेपर है यानी कि शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, तो इसका ही एग्जाम पहला है 24 जुलाई को। तो इसके लिए देखिए हमने वन यूनिट और टू यूनिट कवर कर लिया है और इस वीडियो में हम यूनिट थ्री के पचास प्रश्न और यूनिट फोर के पचास प्रश्न यानी कि सब मिला के सौ प्रश्न डिस्कस करने वाले। देखिए समय कम बचा हुआ है, इसलिए एक वीडियो में अगर सौ प्रश्न देखेंगे तो काफ़ी आपको जो है फ़ायदा होने वाला है। तो इस वीडियो में हमने सौ प्रश्न पूरा लिया है यूनिट थ्री और फोर को मिलाकर, तो वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि अगर आने वाले जो वीडियो होंगे यानी कि जो शिक्षा के तकनीकी परिप्रेक्ष्य और मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य का भी आपका एग्जाम होने वाला है, वैल्यू पीस का जो भी एग्जाम होने वाला है, यानी कि सारे पार्ट जो है हम बार बार इसे देखने वाले हैं। तो वीडियो को जरूर शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए हमारा इक्यावन नंबर प्रश्न क्या है, संस्कृति के तत्वों में परिवर्तन का परिणाम क्या है? तो संस्कृति के तत्वों में जो परिवर्तन का परिणाम यहाँ पर हमारा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए जो है करेक्ट हो जाएगा। बावन नंबर प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन का जैविकीय कारक क्या है? तो जन्म दर तथा मृत्यु दर में परिवर्तन जो है यह सामाजिक परिवर्तन का जैविकीय कारक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तिरपन नंबर प्रश्न है, social change of modern India पुस्तक के लेखक कौन है? तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, social change of modern India पुस्तक के लेखक हो जाएंगे M N Srinivasan. Option number A हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है फिफ्टी फोर नंबर प्रश्न चौवन, सोरोकिन के अनुसार समाज की तीन श्रेणियां हैं, विचारात्मक, संवेदात्मक और तीसरी तीसरी का यहाँ पर नहीं दिया, उसको पहचानना है, जो समाज में समाज में समय अनुसार परिवर्तन लाती हैं। तो देखिए जो सोरोकिन ने समाज की तीन श्रेणियां बताई, उसमें पहला हो जाएगा विचारात्मक, दूसरा संवेदात्मक और तीसरी जो श्रेणी है वो हो जाएगी आदर्शात्मक। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है पचपन नंबर प्रश्न, जब किसी परिवर्तन को समाज के हित में अच्छा या लाभकारी माना जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है प्रगति। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी करेक्ट, डी करेक्ट होगा। अगला है छप्पन, जनसंख्या घनत्व को सामाजिक परिवर्तन का मुख्य घटक कारक किसने माना है? तो जनसंख्या घनत्व को सामाजिक परिवर्तन यानी कि जो सोशल चेंज है इसका प्रमुख कारक, कारक माना है स्पेंसर ने, हर्बर्ट स्पेंसर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। सत्तावनवां प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन के आधार पर समाज का विकसित एवं अर्ध विकसित रूप में वर्गीकरण किसने किया है? तो विकसित एवं अर्ध विकसित के रूप में जिन्होंने इसका किया है वो हो जाएंगे हमारे T V Bottomore. Option number हमारा यहाँ पर बी करेक्ट होगा। अट्ठावनवां प्रश्न है, सोशलॉजी ऑफ सोशल रिवॉल्यूशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो सोशलॉजी ऑफ सोशल रिवॉल्यूशन पुस्तक के लेखक हो जाएंगे P Sorokin. P Sorokin, option number A यहाँ पर सही है। उनसठ नंबर प्रश्न है, सामाजिक गतिशीलता का अर्थ क्या है? तो सामाजिक गतिशीलता का अर्थ होता है कि मनुष्य के सामाजिक ढांचे में गति। क्या हो जाएगा? मनुष्य के सामाजिक ढांचे में गति। अगला है साठ नंबर, किसी सामाजिक ढांचे में किसी व्यक्ति के सामाजिक स्तर या सामाजिक स्थान में होने वाला परिवर्तन संदर्भित करता है किसे? तो यह संदर्भित करता है सामाजिक गतिशीलता यानी कि सोशल मोबिलिटी को। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इकसठ नंबर प्रश्न है, social mobility in industrial society नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो social mobility in industrial society पुस्तक के लेखक हो जाएंगे एस एम लिपसेट और R Bendix. Option number D यहाँ पर सही है। अगला है बासठ नंबर प्रश्न, लोगों अथवा समूहों का निम्न स्थितियों से उच्चतर स्थितियों पर पहुंचना किस प्रकार की गतिशीलता है? तो निम्न स्थिति से उच्च स्थिति तक पहुंचना जो है वह उन्नतिशीलता कहेंगे इसे। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पर बासठ का क्या हो जाएगा? उन्नतिशीलता। अगला है सिक्सटी थ्री नंबर, निम्नलिखित में से किसके अनुसार सामाजिक स्तरीकरण यानी कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन समाज की प्रकार्यात्मक आवश्यकता है? तो समाज की प्रकार्यात्मक आवश्यकता किसने बताया है? ये हमारा सही आंसर हो जाएगा किंग्सले, किंग्सले डेविस ने बताया है। सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। चौंसठ नंबर प्रश्न है, एक परिवार में दादाजी गांव में कुम्हार थे, शहर के एक स्कूल में पिताजी ने शिक्षण किया और वर्तमान में पुत्र एक बड़े अस्पताल में डॉक्टर है। यह क्या स्पष्ट करता है? तो देखिए यह स्पष्ट करता है आपका एक पीढ़ी में यानी कि जो अंतर पीढ़ी में गतिशीलता क्या हो जाएगा? अंतर पीढ़ी में गतिशीलता, डी ऑप्शन सही होगा। पैंसठवां प्रश्न है, सामाजिक गतिशीलता को सामाजिक आरोहण और सामाजिक अधोगाम में किसके द्वारा वर्गीकृत किया गया है? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सोरोकिन ने जो है सामाजिक गतिशीलता को सामाजिक आरोहण और सामाजिक अधोगाम में वर्गीकृत किया है। सी ऑप्शन हमारे यहाँ पर करेक्ट होगा। छाछठवां प्रश्न है, सोरोकिन ने गतिशीलता के कितने नियम बताए हैं? तो सही आंसर हो जाएगा सोरोकिन ने गतिशीलता के दो नियम बताए हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है सिक्सटी सेवन, रेल्फ टर्नर ने सामाजिक गतिशीलता के दो प्रकार बताए हैं, निम्न में से उनमें से कौन सा एक? तो देखिए रेल्फ टर्नर ने दो गतिशीलता बताया, उसमें से एक पहला हो जाएगा प्रदत्त गतिशीलता, तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा प्रदत्त गतिशीलता जो है करेक्ट हो जाएगा। दूसरा होता है संघर्ष गतिशीलता, दो याद रखिए, प्रदत्त गतिशीलता और संघर्ष गतिशीलता, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। अड़सठवां प्रश्न है, सामाजिक गतिशीलता को प्रदत्त गतिशीलता एवं संघर्ष गतिशीलता में किसने वर्गीकृत किया है? तो रेल्फ टर्नर ने जो है सामाजिक गतिशीलता को प्रदत्त गतिशीलता और संघर्ष गतिशीलता में वर्गीकृत किया है। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, जब कोई ग्रामीण व्यक्ति शहर में रहने के लिए जाता है तो वहाँ अपने ग्रामीण व्यवसाय के समान स्थिति वाले जैसे कि पान या फिर चाय की दुकान व्यवसाय को करने लगता है। यह स्पष्टीकरण है किसका? तो यह स्पष्टीकरण हो जाएगा व्यावसायिक गतिशीलता का। ऑप्शन नंबर ए व्यावसायिक गतिशीलता करेक्ट हो जाएगा।
सत्तर नंबर प्रश्न है, किसी हिंदू व्यक्ति का ईसाई धर्म को स्वीकार करना किस प्रकार का स्पष्टीकरण है? तो ये धार्मिक गतिशीलता का स्पष्टीकरण है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। इकहत्तरवां प्रश्न है, वर्तमान में समाज को गतिशील बनाए रखने का मुख्य औपचारिक साधन क्या है? तो वर्तमान में समाज को गतिशील बनाए रखने के लिए जो औपचारिक साधन है वो शिक्षा, एजुकेशन, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। बहत्तरवां प्रश्न है, किसी सामाजिक अवस्था में उच्च और निम्न रूप से श्रेणीबद्ध होना ही सामाजिक स्तरीकरण है, यह परिभाषा किसने दिया है? यानी कि उच्च और निम्न रूप से श्रेणीबद्ध होना ही गतिशीलता है, ये परिभाषा दिया है ट्यूमिन ने। Option number B Toulmin correct हो जाएंगे। अगला है तिहत्तरवां, मैक्स वेबर सामाजिक स्तरीकरण का प्रमुख आधार किसे मानते हैं? तो मैक्स वेबर सामाजिक जो स्तरीकरण का प्रमुख आधार है वह व्यवसाय को मानते हैं। किसे मानते हैं? व्यवसाय। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है चौहत्तर, कास्ट क्लास एंड पावर नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो कास्ट क्लास एंड पावर पुस्तक के लेखक Andre Beteille, option number A यहाँ पर सही होगा। अगला है पचहत्तर नंबर, समान व्यवसाय में लोगों का स्तरीकरण होना किस प्रकार के स्तरीकरण का को स्पष्ट करता है? तो समान व्यवसाय में होना जो है यह अंतः व्यावसायिक स्तरीकरण को स्पष्ट करता है। सी ऑप्शन अंतः व्यावसायिक स्तरीकरण करेक्ट होगा। अगला देखिए छिहत्तर नंबर प्रश्न, परिवार को किसने स्तरीकरण का मुख्य आधार माना है? तो परिवार को स्तरीकरण का मुख्य आधार जो है एच एम जॉनसन ने माना है। Option number D H M Johnson जो है करेक्ट हो जाएंगे। अगला है सतहत्तर नंबर प्रश्न, स्तरीकरण के व्यवहारिक विश्लेषण का सिद्धांत किसने दिया है? तो स्तरीकरण का जो व्यवहारिक विश्लेषण है ये के डेविस यानी कि किंग्सले डेविस ने दिया है। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए सारे प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैक्स वेबर ने किस विचारधारा के आधार पर सामाजिक स्तरीकरण का सिद्धांत प्रस्तुत किया है? तो मैक्स वेबर ने संघर्ष के विचारधारा के आधार पर सामाजिक स्तरीकरण का सिद्धांत प्रस्तुत किया है। अगला है उन्यासी, डेविस एवं मोरे ने सामाजिक स्तरीकरण की व्याख्या के सिद्धांत से की है। तो डेविस एवं मोरे ने जो है प्रकार्यात्मक सिद्धांत जो है दिया है। ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है अस्सी नंबर प्रश्न, समाज में पुरुष वर्ग एवं स्त्री वर्ग का विभाजन सामाजिक स्तरीकरण के किस मूल तत्व में आता है? तो स्त्री और पुरुष में विभाजन जो है जैविकीय मूल तत्व के विभाजन में आता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला है इक्यासी, सामाजिक स्तरीकरण की कौन सी एक विशेषता नहीं है? तो देखिए सामाजिक दूरी है, एक सर्वव्यापी सर्वव्यापी प्रक्रिया है, एक वैयक्तिक प्रक्रिया सही है, एक अवैयक्तिक प्रक्रिया जो है यहाँ पर विशेषता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बयासी है, सामाजिक स्तरीकरण में मनुष्य को किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? तो सामाजिक स्तरीकरण में जो है संपत्ति, प्रतिष्ठा एवं शक्ति के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। संपत्ति यानी कि प्रॉपर्टी, प्रतिष्ठा यानी कि स्टेटस, शक्ति यानी कि पावर के आधार पर बांटा गया है।
अगला प्रश्न है तिरासी नंबर, सामाजिक स्तरीकरण का प्रारंभिक स्वरूप कैसा था? तो जो सामाजिक स्तरीकरण का प्रारंभिक स्वरूप था वो दास प्रथा था। ऑप्शन नंबर ए दास प्रथा। अगला है चौरासी, अंग्रेजी के कास्ट शब्द की व्युत्पत्ति पुर्तगाली भाषा के किस शब्द से हुई है? तो कास्ट शब्द की व्युत्पत्ति पुर्तगाली भाषा के काष्ठा शब्द से हुई है। ये ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है, किसके अनुसार जाति एक बंद वर्ग है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? मजूमदार एवं मदन के अनुसार, ये जो इनके अनुसार जाति एक बंद वर्ग है। छियासी नंबर प्रश्न है, कार्ल मार्क्स ने किसके सिद्धांत में सामाजिक स्तरीकरण को स्पष्ट किया है? तो कार्ल मार्क्स ने वर्ग संघर्ष के सिद्धांत में, किसमें? वर्ग संघर्ष के सिद्धांत में सामाजिक स्तरीकरण को स्पष्ट किया है। सतासी है, सामाजिक स्तरीकरण का आधार क्या है? जाति, वर्ग, परिस्थिति, ये तीनों जो हैं ये सामाजिक स्तरीकरण यानी कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के आधार हैं। अट्ठासी नंबर प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण का प्रमुख प्रकार क्या है? तो ये हमारा हो जाएगा जातिगत स्तरीकरण। अगला है, सामाजिक स्तरीकरण का प्रमुख प्रकार क्या है? तो ये हमारा हो जाएगा जातिगत स्तरीकरण। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नवासी नंबर प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण की विशेषता नहीं है क्या? तो सामाजिक स्तरीकरण की विशेषता नहीं है, प्रतिफल का समान वितरण होना ये इसकी विशेषता नहीं है। अगला देखिए नब्बे नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से सत्य कथन का चयन कीजिए। इसमें से सत्य कथन कौन सा है? देखिए, समाजशास्त्र एक विशुद्ध विज्ञान है, समाजशास्त्र एक मूर्त विज्ञान है, विशिष्ट समाज विज्ञान है, समाजशास्त्र व्यवहार पर आधारित विज्ञान है। तो देखिए समाजशास्त्र को एक विशुद्ध विज्ञान यहाँ पर जो है माना गया। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा नब्बे का। अगला है इक्यानवे, शैक्षिक समाजशास्त्र की विशेषता क्या है? यह समाजशास्त्र का समन्वित रूप है, यह समाज में एक शिक्षा प्रक्रिया है, शिक्षा समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का वैज्ञानिक अध्ययन है। ये सभी हो जाएंगे उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो 91 का जो है उपर्युक्त सभी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला है बानवे, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समाजीकरण की नहीं है? तो समाजीकरण की विशेषता क्या नहीं है कि व्यक्ति के समाजीकरण में पास पड़ोसी कोई भूमिका नहीं होती, ये जो है विशेषता नहीं है समाजीकरण की। अगला है तिरानवे, शिक्षा के दृष्टि में समाजीकरण से तात्पर्य क्या है? तो शिक्षा की दृष्टि में जो सामाजिकरण से तात्पर्य है वो कि सामाजिक वातावरण में अनुकूलन और समायोजन, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा डी यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला है चौरानवे, संस्कृति से तात्पर्य क्या है? तो सही हो जाएगा कि सीखे हुए व्यवहारों की संपूर्णता से, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। अगला है पंचानवे नंबर प्रश्न, संस्कृति की विशेषता नहीं है। तो क्या विशेषता नहीं है कि यह एक असंगठित होती है, ये इसकी विशेषता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए 96 नंबर प्रश्न, एक संस्कृति जीवित नहीं रह सकती है यदि क्या हो, यदि वह दूसरों का बहिष्कार कर, करने की कोशिश करे तो वह जीवित नहीं रह सकती है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है सत्तानवे, भारतीय संस्कृति निम्नलिखित में से किसका प्रतीक है? तो भारतीय संस्कृति जो है भिन्न भिन्न संस्कृतियों के सामंजस्य का प्रतीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा।
अगला है अट्ठानवे, संस्कृति के स्वरूप की विशेषता नहीं है। तो इसकी विशेषता क्या नहीं है कि संस्कृति का स्वरूप सीमित होता है, ये इसकी विशेषता नहीं है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है निन्यानवे, समाज के संदर्भ में परिवर्तन का आशय क्या है? तो समाज के संदर्भ में जो परिवर्तन का आशय है वो है कि सामाजिक दशा या स्थिति में अंतर होना। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। और सौ नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से सत्य चयन करना है हमें, तो ऑप्शन नंबर बी जो सही है कि सामाजिक गतिशीलता का अर्थ है सामाजिक समूहों तथा स्तर के पुंज में किसी व्यक्ति का एक सामाजिक स्थिति से दूसरे सामाजिक स्थिति में पहुंचाना, ये यंग एवं मेक का परिभाषा है। तो देखिए इस प्रकार से हमारे यूनिट थ्री में पचास क्वेश्चन हो गए। अब हम पचास क्वेश्चन जो है यूनिट फोर के देखने वाले हैं इसी वीडियो में। तो यूनिट फोर में पचास प्रश्न देख लेंगे तो आपका जो है सोशोलॉजी वाला, फिलोसफी वाला जो है मैक्सिमम आपके पार्ट कवर हो जाएंगे। तो देखिए हमारे इसमें पहला प्रश्न क्या है, मनुष्य अपने विचारों का प्रकटीकरण किसके माध्यम से करता है और किस इसी के द्वारा ही मनुष्य परस्पर अंतःक्रिया करते हैं। तो सही हो जाएगा कि मनुष्य अपने विचारों का प्रकटीकरण भाषा के द्वारा करता है तथा भाषा के द्वारा ही मनुष्य परस्पर अंतःक्रिया करते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। दूसरा प्रश्न है कि अनात्मवाद सिद्धांत किस धर्म में विश्वास रखता है? तो अनात्मवाद सिद्धांत जो है यह बौद्ध धर्म में विश्वास रखता है। सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही होगा। अगला है तीसरा, भाषा ही एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा संस्कृति से संबंधित विभिन्न तत्व किस रूप में संचित एवं पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते रहते हैं। तो लिखित हो जाएगा, लिखित रूप में संचित एवं पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते रहते हैं। तो तीसरे प्रश्न का जो है हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला है चौथा, सिख धर्म को माना जाता है क्या? तो जो सिख धर्म है वो एक एकेश्वरवाद को मानता है। तो चौथे प्रश्न का एकेश्वरवाद जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए पांचवा, विविधता से तात्पर्य है क्या? तो विविधता से तात्पर्य होता है कि भौगोलिक असमानता भी हो सकती है, धार्मिक असमानता और सांस्कृतिक असमानता, ये सभी विविधता है। यानी ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी करेक्ट हो जाएगा। अगला है छठा, खान पान वेशभूषा से जुड़ी विभिन्नता किस प्रकार की विभिन्नता से संबंधित है? तो देखिए छठे प्रश्न का उत्तर आप लोग को देना है, आपको इसमें से कौन सा प्रश्न सही लगता है उत्तर आप जो है इसका कमेंट करके इसका आंसर दीजिएगा। सातवां है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार छुआछूत को दूर करने के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? तो ये अनुच्छेद सत्रह में जो है छुआछूत का अंत किया गया है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर डी करेक्ट होगा। अगला देखिए आठवां प्रश्न, ढेबर आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो ढेबर जो आयोग है इसका गठन 1960-61 में किया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा ए यहाँ पर सही होगा। अगला है नौवां प्रश्न, राज्य द्वारा पोषित या राज्य निधि से सहायता प्राप्त करने वाली किसी शिक्षा संस्था में किसी भी नागरिक को धर्म, जाति, भाषा, वंश के आधार पर वंचित नहीं किया जाएगा। यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यह अनुच्छेद उनतीस दो में वर्णित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा। दसवां प्रश्न है, सभी अल्पसंख्यकों को चाहे उनका आधार धर्म हो या भाषा या अपनी पसंद की शिक्षा संस्था स्थापित करना, करने तथा उनके प्रशासन का अधिकार होगा। ये किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो यह अनुच्छेद तीस एक में कहा गया है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है ग्यारहवां, राष्ट्रीय महिला शिक्षा समिति का गठन कब किया गया? तो राष्ट्रीय महिला शिक्षा समिति का गठन जो है वह उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बारहवां प्रश्न है, हंसा मेहता समिति का गठन किस वर्ष में किया गया? तो हंसा मेहता समिति का गठन जो है वह उन्नीस सौ बासठ में किया गया। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला है तेरहवां, महिला समाख्या कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई? तो महिला समाख्या कार्यक्रम की जो शुरुआत थी वह उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एटी नाइन में की गई थी। अगला है चौदहवां, समता का सामान्य अर्थ क्या है? तो समता का सामान्य अर्थ होता है कि सबको एक समान परिस्थितियां उपलब्ध कराना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। पंद्रहवां है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना कब हुई? तो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में, नाइनटीन नाइन्टी टू में हुई थी। अगला है सोलहवां, भारत में असमानता स्पष्ट होती है लैंगिक, धर्म, जाति। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। अगला देखिए सत्रह, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा किस वर्ष में की गई? तो भारत में जो प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा है वह 1986 में की गई थी और इसका हाल में जो है 2020 में भी जो है नई शिक्षा नीति जो है इसकी घोषणा की गई है। अठारहवां प्रश्न की संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की प्रथम बैठक जो है वह 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर 9 दिसंबर 1946 करेक्ट होगा। उन्नीसवां प्रश्न है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए अस्थायी अध्यक्ष बने थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और स्थायी अध्यक्ष बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बीसवां प्रश्न है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति के यानी कि अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी। इक्कीसवां प्रश्न है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए? तो ये चुने गए थे doctor Rajendra Prasad. C option यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला है, भारतीय संविधान कब लागू किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था। अगला है तेईसवां, मूल संविधान में कितने अनुच्छेद एवं अनुसूचियां थी? तो देखिए मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी। इस बात को आप याद रखिए। चौंतीस चौबीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। तो देखिए लिखित एवं विशाल ये है, संसदीय प्रभुता तथा न्यायिक सर्वोत्तम में समन्वय ये भी सही है, संसदीय शासन प्रणाली सही है, सूक्ष्म एवं मौखिक ये जो है भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
पच्चीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का प्रारंभिक शब्द कौन सा है? तो हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ये आपने पढ़ा होगा, तो हम भारत के लोग से जो है शुरू होता है संविधान की प्रस्तावना का भाग। छब्बीसवां है, भारत में विविधता का स्वरूप हो, होता है किस प्रकार का? तो जो भारत में विविधता का स्वरूप है वो अति विस्तृत है। क्या है? अति विस्तृत। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है सत्ताईस, उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार भारत में कितने धर्मों को मान्यता दी गई है? तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार सात धर्मों को मान्यता दी गई है। अट्ठाईसवां है, भारत में मुख्य रूप से विविधता के स्तर कौन से हैं? धार्मिक, सांस्कृतिक, भाषाई। तो ये तीनों जो हैं उपर्युक्त सभी जो है भारत में विविधता के स्तर हैं। अगला है उनतीसवां, भारत में लगभग कितनी भाषाएं? देखिए संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है, लेकिन भारत में कितनी भाषाएं हैं तो एक सौ बाईस भाषाओं को जो है माना जा सकता है कि जो ऐसी भाषाएं जो दस, जो दस हज़ार से अधिक लोग बोलते हैं उसकी संख्या जो है भारत में एक सौ बाईस के आसपास है। तीसवां प्रश्न है, भारत में कितने प्रतिशत लोग द्रविड़ भाषा का प्रयोग करते हैं, यानी कि दक्षिणी भाषा का प्रयोग करते हैं? तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बीस दशमलव छः परसेंट लोग जो है द्रविड़ भाषा। देखिए द्रविड़ में कौन कौन सी भाषा आती है? तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, ये सब जो है हमारे द्रविड़ भाषा में आते हैं। इकतीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन इंडो आर्यन भाषा से संबंधित नहीं है? तो जो गोंडी लैंग्वेज है यह इंडो आर्यन भाषा से संबंधित नहीं है। अगला है बत्तीसवां, मलयालम भाषा मुख्य रूप से किस राज्य की है? तो देखिए मलयालम जो है वो केरल की है। आंध्र प्रदेश में तेलुगु चलता है, बिहार में भोजपुरी, छत्तीसगढ़ में बघेली चलती है और छत्तीसगढ़ी चलती है। तैंतीसवां है, भारत में जाति स्तर पर विविधता दृष्टिगत होती है विवाह में, खान पान में, नातेदारी व्यवस्था में। ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला है चौंतीसवां, वर्तमान में भारतीय संविधान की कितनी भाषाओं को मान्यता मिली? तो वर्तमान में भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं को, आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान में हिंदी भाषा संबंधित प्रावधानों से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन करेक्ट हो जाएगा। अगला है, भारत की राजभाषा क्या है? तो वो हो जाएगी हमारी हिंदी। अगला है, संविधान में नागरिकों के मूल अधिकार का वर्णन कहाँ किया गया है? तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मूल अधिकार रखे गए हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला है अड़तीसवां, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा कहा गया है? तो प्रस्तावना को जो है उसकी आत्मा कहा गया है। अगला है उनतालीस, भारत को गणतंत्र क्यों माना जाता है? क्योंकि यहाँ पर जो है यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए जो है निर्वाचित होता है और वह जनता के द्वारा चुना जाता है, इसलिए। अगला प्रश्न है, धर्मनिरपेक्षता का तात्पर्य क्या है? तो धर्मनिरपेक्षता का तात्पर्य क्या हो जाएगा? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही हो जाएगा सी ऑप्शन कि राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना, यानी कि राज्य का कोई विशेष धर्म नहीं होगा। इकतालीसवां है, निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उद्देशिका में किया गया? तो ये हो जाएंगे समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है, समाजवाद का अर्थ क्या है? तो समाजवाद का अर्थ होता है सामाजिक न्याय, यानी कि सोशल जस्टिस जो है समाजवाद का अर्थ होता है। अगला है तिरालीस नंबर प्रश्न, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? तो समवर्ती सूची जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। मौलिक अधिकार जो है वो यूएसए से लिया गया है। अगला चवालीस, निम्नलिखित में किस अनुच्छेद के तहत छः से चौदह वर्ष की बालक आयु तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा को एक मूल अधिकार बना दिया गया है? तो अनुच्छेद इक्कीस ए जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की राजभाषा क्या है? तो पहली है हिंदी, दूसरी है उर्दू। अगला है, अनुच्छेद अड़तालीस अट्ठाईस में चार प्रकार की शैक्षिक संस्थाओं का उल्लेख करते हुए उसमें से एक है, तो हमारा छियालीस नंबर का जो है राज्य द्वारा पूरी तरह से पोषित संस्थाएं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला है सैंतालीसवां, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार की धारणा किस संविधान से ली गई है? तो मौलिक अधिकार जो है यूएसए से लिया गया है, मौलिक कर्तव्य यूएसएसआर से लिया गया है। अड़तालीस है, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिया गया है? ये आयरलैंड से लिया गया है। संसदीय शासन प्रणाली ब्रिटेन से लिया गया है। संविधान में संशोधन की प्रक्रिया जो है साउथ अफ्रीका से लिया गया है। उनचास नंबर प्रश्न है, बहुसांस्कृतिक शिक्षा से क्या तात्पर्य है? तो इससे तात्पर्य हो जाएगा कि सामाजिक व सांस्कृतिक रूप से भिन्न छात्रों की शैक्षिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सबको समान अकादमिक अवसर उपलब्ध कराना, यानी कि एकेडमिक अवसर उपलब्ध कराया जाए। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। और आज का हमारा अंतिम देखिए क्या है, रामसे उन्नीस सौ सतासी के अनुसार बहुसांस्कृतिक शिक्षा के लक्ष्य क्या है? तो सामाजिक संबंधों का विकास करना जो है बहुसांस्कृतिक शिक्षा का लक्ष्य है। तो देखिए हमने इसमें यूनिट तीन के पचास प्रश्न और यूनिट फोर के पचास प्रश्न डिस्कस किए और इस प्रकार से हमारे जो है फिलोसफी के चारों यूनिट के जो है हमने क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। आप हमारे वीडियो में जाइए और जो है सारे वीडियो देखिए। इसके अलावा अब हम आपको मनोवैज्ञानिक यानी कि शिक्षा के जो मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य हैं उसके वीडियो हम लाने वाले हैं और आपका जो शैक्षिक तकनीकी यानी कि जो आपका एजुकेशनल टेक्नोलॉजी है उसके वीडियो लाएंगे। इसके अलावा वैल्यू पीस का भी वीडियो आपको मिलेगा, इसलिए आप टेंशन मत लीजिए, सारे जो है आपके सब्जेक्ट कवर करवाए जाएंगे। आप चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। वीडियो कैसा लग रहा है मैं ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।